Namaskaar dosto Deepu Tech में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में घड़ी वाला Live Wallpaper download करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप अपने फ़ोन में टाइम देखते हैं तो आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर टाइम नंबर के हिसाब से देखने को मिलता है। अगर आप अपने फ़ोन में घड़ी वाला Live Wallpaper download कर लेते हैं तो आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर टाइम घड़ी में देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन में घड़ी वाला Live Wallpaper download करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा घड़ी वाला Live Wallpaper कैसे डाउनलोड करते हैं और इसको फ़ोन में किस तरीके से सेट करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिए। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके उसको ऑल पर सेट कर दीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। इसका नाम है एनालॉग clock live wallpaper. इस एप्लीकेशन का download link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप इस एप्लीकेशन को वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर लीजिए। फिलहाल मैं इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूं। मैं इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। आपको यहाँ पर नीचे सेटिंग का आइकन देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पर कलर्स पर क्लिक कर देना है। आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। आपको यहाँ पर प्राइमरी कलर दिखाई दे रहा है, प्राइमरी कलर ये वाला है वाइट। आपको ये नंबर वाइट दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसका कलर कुछ और रखना चाहते हैं तो प्राइमरी पर क्लिक कीजिए और आप अपने हिसाब से यहाँ से कोई सा भी कलर रख सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर कलर रख लेता हूँ रेड और ओके कर देता हूँ। और आप यहाँ पर देख रहे हैं सेकंड हैंड, यानी कि ये सेकंड वाली सुई का कलर बता रहा है, तो इस पर क्लिक कीजिए। अगर आप इसका कलर कुछ और रखना चाहते हैं तो यहाँ से कुछ भी रख सकते हैं। फिलहाल मैं येलो रख देता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो ये देखिए सेकंड वाली सुई का कलर येलो हो चुका है। और आपको यहाँ पर ये नीचे टैक्स दिखाई दे रहा है, जो घड़ी के अंदर जो टैक्स है ना, इनका कलर चेंज करना चाहते हैं तो टैक्स पर क्लिक कीजिए और अपने हिसाब से यहाँ से कोई सा भी कलर रख सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ, यहाँ पर कलर रख लेता हूँ। मैं यहाँ पर कलर वाइट रख देता हूँ।
तो वाइट मैंने कलर रख दिया और ओके कर देता हूँ। तो ये देखिए मेरा प्राइमरी कलर रेड हो चुका है और सेकंड एंड वाला कलर येलो हो चुका है और टेक्स्ट का कलर वाइट हो चुका है। तो ये सब अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं और यहाँ पर कस्टमाइज़ करके राइट पर क्लिक कर दीजिए, ये सेव हो जाएगा। और आपको इसके नीचे एक शो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आ सकते हैं। और आपको यहाँ पर घड़ी के अंदर ये स्टाइल सेवन दिखाई दे रहा है। अगर आप इसको चेंज करके अपना नाम लिखना चाहते हैं इसके अंदर तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। आप यहाँ पर नीचे स्टाइल सेवन पर क्लिक कीजिए और यहाँ से इस टेक्स्ट को हटा दीजिए और यहाँ यहाँ पर अपना नाम लिख दीजिए। फ़िलहाल मैं अपना नाम लिख देता हूँ, मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया Deepu Tech और राइट पर क्लिक कर देते हैं। और आप यहाँ पर नीचे आइए, आपको यहाँ पर ये अली अलिंग और एंड साइज दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिए और आप यहाँ से अपने हिसाब से घड़ी का साइज कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ से घड़ी का साइज रख लीजिए और राइट पर क्लिक कर दीजिए, ये सेव हो जाएगी। फिर यहाँ पर बैक आइए और आपको यहाँ पर ये बीच वाला चौकोर डिब्बा दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है और ये घड़ी वाला आइकन चॉइस कर लेना है और set as home screen wallpaper पर क्लिक कर देना है। तो ये देखिए ये हमारी स्क्रीन पर सेट हो चुकी है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये रही ये घड़ी। तो फ़िलहाल यहाँ पर हमारे स्क्रीन पर ये घड़ी वाला live wallpaper सेट हो चुका है। तो आप इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर घड़ी वाला live wallpaper download करके सेट कर सकते हैं।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड भी इस वीडियो को देखें और वो भी अपने फ़ोन में घड़ी वाला live wallpaper download करके सेट कर सकें। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।